हैं।
जी।
एक मंत्री का दूसरे मंत्री के प्रति इस प्रकार का बात करना, इस प्रकार की भाषा का प्रयोग करना, ये कहीं से उचित नहीं है। ये लोकतंत्र के लिए खतरा है। के विवाद है, इस विवाद को समाप्त कराने का जो है से अधिकार मुख्यमंत्री को है। सबके मुखिया मुख्यमंत्री होते हैं, तो मुख्यमंत्री को इस बात का संज्ञान लेना चाहिए।
नमस्कार, बिहार के डिजिटल मीडिया के जनक bharat live ही देख रहे हैं आप। इस वक्त हम बीजेपी कार्यालय में मौजूद हैं। बीजेपी प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल जी मौजूद हैं। सीधे तौर पर सर सवाल है कि जदयू सरकार में, यानी कि नीतीश सरकार के जो मंत्री हैं, जदयू के कोटे से मंत्री थे मदन सहनी जी, उन्होंने सीधे तौर पे कहा है, जीवेश मिश्रा जी को लेकर के कहा है कि हम जीवेश मिश्रा जी जो हैं वो दलाल हैं, उनके पास दो दो तरह का जो है मंत्रालय है, तो ऐसे में जो भी बात है वो अपने पास रखे, दलाली नहीं करे। क्या कहना चाहिएगा सर?
देखिए, सबसे पहले तो मदन सहनी जी का अपने विभाग में अपने जो प्रधान सचिव हैं उनके साथ विवाद है। अब किस विषय को लेकर करके विवाद है, इस विवाद को समाप्त कराने का जो है से अधिकार मुख्यमंत्री को है।
जी
सबके मुखिया मुख्यमंत्री होते हैं, तो मुख्यमंत्री को इस बात का संज्ञान लेना चाहिए।
जी
दूसरी बात की जीवेश मिश्रा के बारे में जिस प्रकार की भाषा का प्रयोग किया गया है, मुझे लगता है कि वो भी सम्मानीय मंत्री हैं, जीवेश मिश्रा भी सम्मानीय मंत्री हैं।
जी जी।
एक मंत्री का दूसरे मंत्री के प्रति इस प्रकार का बात करना, इस प्रकार की भाषा का प्रयोग करना, ये कहीं से उचित नहीं है। ये लोकतंत्र के लिए खतरा है।
क्या लगता है सर, क्या बीजेपी ऐसे ही चुप रहेगी, हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेगी?
नहीं, बीजेपी चुप कहाँ है? बीजेपी तो कह रही है कि इस प्रकार का व्यवहार किसी मंत्रियों के लिए नहीं होना चाहिए, किसी मंत्री को नहीं करना चाहिए इस प्रकार का व्यवहार किसी मंत्रियों के लिए जो है से।
आमतौर पर सर ये काम जो है सत्ता में बैठे हुए लोग के प्रति विपक्ष के लोग करते हैं, जो आरोप प्रत्यारोप का दौर चलता रहता है, लेकिन ऐसे में मंत्री हैं, दोनों सम्मानित मंत्री हैं, और दलाल जैसे शब्द का उपयोग करना क्या राजनीति में शोभा देता है सर?
नहीं, ये सही नहीं है, उचित नहीं है, मैंने कहा। और विपक्ष के लोगों को सिखाने की जरूरत नहीं है। विपक्ष की भाषा और मर्यादा सब लोग जानते हैं। कम से कम एनडीए के जो विधायक हैं, जो मंत्री हैं, एनडीए के लोग हैं, उनकी मर्यादाएं बड़ा सम्मानीय होता है, मर्यादित भाषा में प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार का भाषा का प्रयोग किसी भी मंत्री के साथ और किसी मंत्री को नहीं करना चाहिए, ये उचित नहीं है।
सर, सत्ता के गलियारों में इसके साथ ही एक बार फिर से यह सवाल दौड़ने लगा है कि 3 नंबर की पार्टी होने के बावजूद जदयू से मुख्यमंत्री बनाए गए, इसके बाद फिर भाजपा पर ही, भाजपा इतनी बड़ी पार्टी है, इसके बावजूद नीतीश सरकार के लोग बार बार, नीतीश कुमार के लोग, जदयू के लोग सवाल खड़े करते रहते हैं भाजपा पर। भाजपा एक्शन क्यों नहीं लेती है?
ये कोई सवाल नहीं है।
जी
ये जिस समय चुनाव हुए थे और चुनाव से पहले नीतीश कुमार जी को हम लोगों ने नेता घोषित कर करके चुनाव लड़ा था और सीटें कम आई, तो ये कोई कारण नहीं बनता था।
जी
जिसके नेतृत्व में हमने चुनाव लड़ा था उस आदमी को फिर से नेतृत्व देने का काम किए, तो बड़ा छोटा इसमें कहाँ सा भाव है? बड़ा छोटा का कोई सवाल नहीं है। जिसके नेतृत्व में चुनाव लड़े उसको जो ऐसे मुख्यमंत्री बनाई बिहार की जनता ने, उसी के नाम पर जो ऐसे लोगों को वोट देने का काम किया था। जहां तक ये आपसी मनमुटाव की बात है, अगर कोई मंत्रियों के बीच में, मंत्री और मंत्रियों के बीच में इस तरह का बातें होती है, इसके सरकार को कोई असर नहीं है। हमारी पार्टी जो भारतीय जनता पार्टी है और एनडीए की जदयू जो घटक है, वो सब आपस में एक है। किसी मंत्रियों के और मंत्री के प्रति जो ऐसे इस प्रकार के व्यवहार या बात करने से जो ऐसे इस गठबंधन में किसी प्रकार का कोई जो ऐसे विभेद नहीं है।
सर, श्याम बहादुर सिंह, महेश्वर यादव, इसके बाद धीरे धीरे ये फहरिस्त और लंबी होते जा रही है। ऐसे में देखा जा रहा है कि बीजेपी चर्चा तो करती है, लेकिन चर्चा के बाद कोई एक्शन नहीं करती है।
अब जो बोलते हैं उनकी अपनी पीड़ा होती है, ये सरकार की पीड़ा नहीं है।
जी।
सरकार बहुत अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से पूरी गठबंधन, पूरी समन्वय के साथ चल रही है। जो लोग अपनी पीड़ा में हैं वो अपने पीड़ा को व्यक्त करने के लिए उसका नाजायज फायदा उठाते हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली 9386816700। धन्यवाद।